हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Wagon Repair Workshop Jhansi के अंतर्गत कंडक्ट हुए जेई का पेपर्स के सॉल्यूशन देखेंगे, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहे एवं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे कि यह पेपर हमारा Wagon Repair Workshop Jhansi के अंतर्गत कराए गए थे, जो कि जेई के लिए कंडक्ट हुए थे। अगर एग्जाम डेट की बात करें तो यह 13 मई 2022 को कंडक्ट कराए गए थे, जिसमें कैंडिडेट को 2 घंटे का समय दिया गया था। साथ ही प्रश्न की संख्या की बात करें तो टोटल 110 दिए गए थे, जिसमें कैंडिडेट को केवल 100 प्रश्न का जवाब देना था, जिसके लिए मैक्सिमम मार्क्स 100 रखे गए थे। साथ ही 1/3 का नेगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान इस पेपर के अंतर्गत किए गए थे। चलिए आगे देखते हैं कि इस पेपर के अंतर्गत कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे। सबसे पहले प्रश्न की बात करें तो which type of bogie used in BBZI brake one, यानी BBZI brake one में कौन से प्रकार की बोगी लगती है। तो इसका सही उत्तर हमारा BBZI के अंतर्गत ICF bogie लगाए जाते हैं, यानी हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। वहीं बात करें कि BBZI में हमारा दो बोगी ICF के लगते हैं। और इसके रिलेटेड और हम जानना चाहें तो BBZI का एक्सल लोड की बात करें तो एक्सल लोड हमारा 5.875 टन होता है, जो कि 5 मीटर लॉन्गर देन यानी BBZC के मुकाबले में BBZI 5 metre लंबा होते हैं। वहीं BBZI की अगर बात करें तो इसमें length over head stock LOH यानी लेंथ ओवर हेड स्टॉक की बात करें तो यह 13,540 mm होते हैं, जबकि लेंथ ओवर कपलर की बात करें तो यह 14,469 mm का होता है। वहीं इसकी टीयर वेट की बात करें तो टीयर वेट इसमें 23.52 टन इसका BBZI का टीयर वेट होता है, जबकि इसकी विड्थ की बात करें तो इसकी विड्थ 3200 mm के होते हैं, जबकि हाइट इसकी मैक्सिमम रेल लेवल से बात करें तो हाइट इसकी 3894 mm मैक्सिमम होते हैं। ये सारे BBZI से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं भविष्य में, और यहीं पर हमसे पूछा गया था जो कि ICF bogie इसमें लगे होते हैं BBZI के अंतर्गत। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the permissible speed of BBZI brake van, यानी BBZI brake van की अनुमेय गति कितनी होती है, तो 100 kmph होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the axle load of Boxen HL bogie, यानी बॉक्सन HL जो वैगन हमारा होता है उसका एक्सल लोड कितने होते हैं। तो इसका एक्सल लोड बात करें तो 22.9 टन, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा, जिसमें कैसनब 22 HS bogie का यूज किया जाता है बॉक्सन HL के अंतर्गत। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the permissible speed of Boxen wagon in loaded condition, यानी बॉक्सन वैगन का जो हमारा परमिसिबल स्पीड होता है लोडेड कंडीशन में वो कितना होता है, तो वो होता है 75 kmph, जो कि लोडेड कंडीशन में हमारा होता है। जबकि आपसे एम्प्टी कंडीशन में पूछा जाए तो यह 80 kmph होता है एम्प्टी कंडीशन में, जबकि लोडेड कंडीशन में 75 kmph होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न है in which wagon CASNUB 22 HS bogie is not used, यानी किस वैगन में कैसनब 22 HS bogie का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हमारा BCN wagon हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा, क्योंकि यहाँ पर हमसे पूछा गया है 22 HS bogie not use, यानी नहीं यूज किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि Bavarian code of which wagon, यानी बवारियन कोड किस वैगन का है, तो यह हॉपर वैगन का होता है, जिसमें बॉबियन वैगन भी आता है, बोवारियन भी आता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो which wagon has the length till over head stock, यानी किस वैगन की लंबाई हेड ओवर स्टॉक तक 10,034 mm तक होती है, यानी 10,034 तक कौन से वैगन का हमारा लेंथ ओवर हेड स्टॉक यानी LOC होता है। तो इसका सही उत्तर हमारा बॉक्सन HL wagon हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the tare weight of Boxen wagon, यानी बॉक्सन वैगन का टेयर वेट कितना होता है। तो इसका सही उत्तर हमारा 23.2 टन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। What is the permanent joint given below, निम्न में से कौन सा अस्थायी जॉइंट्स होता है। तो इसका सही उत्तर हमारा वेल्डिंग पॉइंट्स जॉइंट्स हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the warranty period of newly built wagon, यानी नए वैगन का वारंटी पीरियड कितना होता है? तो यह 24 मंथ्स होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the group of box and wagon in which may be taken for upgrade rehabilitation, यानी किस उम्र ग्रुप में बॉक्स एंड वैगन का अपग्रेड रिहेबिलिटेशन किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हमारा 12 से 18 वर्ष के अंदर में इसका रिहेबिलिटेशन किया जाता है वैगन्स का, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the total life of open bogie wagons with air brake and catenary bogie, यानी ओपन बोगी वैगन्स जो कि एयर ब्रेक और कैसना बोगी के साथ लगे होते हैं उसकी टोटल लाइफ कितना होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर बी 30 इयर्स होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर होगा। जबकि हमारा टैंक वैगन जो भी होते हैं, टैंक वैगन के लिए यह 40 इयर्स के होते हैं, जबकि सारे ओपन वैगन और टैंक वैगन्स को छोड़कर ऑल अदर वैगन्स जो भी होते हैं उसके लिए 35 इयर्स रेलवे बोर्ड द्वारा निर्धारित किए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें, up to what maximum age of departmental wagons can be used with permissible of PCME, यानी डिपार्टमेंटल वैगन को प्रिंसिपल चीफ मैकेनिकल इंजीनियर्स के अनुमति के से अधिकतम कितने वर्ष तक प्रयोग किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर हमारा 50 इयर्स तक मैक्सिमम PCME के ऑर्डर्स पर यह किया जा सकता है, यूज किया जा सकता है, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। जबकि नॉर्मल केस में यह 40 इयर्स तक ही यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the POH period of newly BOXN HL wagon, यानी नए वैगन बॉक्सन HL का POH कितने वर्ष में होता है? इसका सही उत्तर हमारा 6 वर्ष हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। जबकि ROH 24 month के अंतराल पर किए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the POH period of old BOXN HL wagon, यानी पुराने बॉक्सन HL wagon का POH कितने वर्ष के बाद होता है? तो इसका सही उत्तर 4.5 इयर्स के अंतराल पर ओल्ड बॉक्सन HL wagons का POH किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो how many digits Many digit in new wagon numbering scheme, यानी नए वैगन्स नंबरिंग स्कीम में कितने डिजिट होते हैं, तो इसकी संख्या नए वैगन्स डिजिट में टोटल 11 की संख्या में होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। अगर बात करें कि कौन कौन से अंक क्या दर्शाते हैं, तो जिसमें पहला और दूसरा अंक जो होता है वैगन्स के, वह टाइप ऑफ वैगन्स को बताता है कि वैगन बॉक्सन है कि BCN है या BTPN है। जबकि तीसरा और चौथा डिजिट्स होते हैं वो वैगन्स के ओनिंग रेलवे, यानी ये NCR का है कि WCR का है या NR का है, ये सब वगैरह बताते हैं तीसरे और चौथे अंक। जबकि पाँचवें जो हमारा पाँचवें और छठे अंक होते हैं वह मैन्युफैक्चर्स ऑफ वैगन्स के बताते हैं, यानी वैगन्स का निर्माण किस वर्ष हुआ है। अगर वैगन्स का निर्माण 2003 में हुआ हो अगर, तो लास्ट का दो डिजिट हम 03 कंसीडर करते हैं। अगर 2011 हो तो उस केस में हम सिर्फ 11 कंसीडर करते हैं 5 और छठे स्थान के डिजिट पर। जबकि 7 से लेकर 8, 9 और 10 जो चार डिजिट होते हैं 7 से लेकर 10 तक, यह वैगन्स के सीरियल नंबर्स को दर्शाते हैं। जबकि जो हमारा 11वां डिजिट होता है, हमारा 11वां डिजिट, वह वैगन्स के चेक डिजिट को दर्शाता है, जिससे यह पता लगाया जा सकता है कि जो वैगन नंबरिंग दिए गए हैं वह सही है या गलत है। इस प्रकार हमारा टोटल 11 डिजिट्स का वैगन नंबरिंग सिस्टम होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what are the first two digit in box and wagons numbering code, यानी बॉक्स एंड वैगन के नंबरिंग कोड के पहले दो डिजिट जो हमारा वैगन्स के टाइप बताते हैं। तो इसमें हमारा पूछा गया है बॉक्स एंड वैगन्स का टाइप, तो इसमें हमारा बॉक्स एंड वैगन का टाइप हमारा 10 होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट उत्तर होगा। जबकि 12 हमारा बॉक्स एंड HS का बताता है, जबकि 13 हमारा बॉक्स एन CR को बताता है, जबकि 14 बॉक्स एन LW type जो होता है उसको कोड को बताते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the code of NCR in new wagon numbering scheme, नए वैगन नंबरिंग स्कीम के तहत उत्तर मध्य रेलवे का क्या कोड है, तो इसका कोड 13 होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। जबकि 12 की बात करें तो 12 ECORN east coast railway के अंतर्गत आता है, जबकि 14 जो हमारा होता है वो हमारा ए साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत आते हैं, जबकि 10 कोड है वह ECR यानी ईस्ट सेंट्रल रेलवे के अंतर्गत आते हैं। लेकिन यहाँ पर हमसे पूछा गया है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे यानी NCR के बारे में, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी 13 करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what are the parts of under frame of wagons, यानी वैगन के अंडर फ्रेम का भाग कौन कौन से होते हैं। इसमें सोल बार भी होता है, हेड स्टॉक भी होता है, सेंटर सील भी होता है और एंड एंगल पर लगा जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि why given positive cambers in under frame of new wagons, नए वैगन्स के अंडर फ्रेम में पॉजिटिव कैम्बर क्यों दिया जाता है? तो इसका इसलिए दिया जाता है ताकि avoid sagging of under frame in loaded condition, यानी लोडेड कंडीशन पर कोई भी कंपन ना हो वैगन्स में, इसको देखते हुए नए वैगन्स में पॉजिटिव कैम्बर्स की व्यवस्था की गई है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया on which year compensation act regarding injury to rail employees during works, यानी रेल कर्मचारी की कार्य के दौरान चोट लगने पर क्षतिपूर्ति एक्ट किस वर्ष जारी किया गया था? तो इसका सही उत्तर 1923 हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है for inspection of anti XR wagons which rules is use, यानी एंटी XR द्वारा वैगन्स का निरीक्षण किस नियम के हिसाब से किया जाता है। चूँकि यह वैगन्स से रिलेटेड है तो यह इसमें हमारा IRCA part 3 जो कि वैगन्स के मेंटेनेंस मैनुअल वगैरह से रिलेटेड होता है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। जबकि 4 हमारा कोचिंग से रिलेटेड यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो which steel is used in new wagons sole bar, नए वैगन्स के सोल बार में किस स्टील के बनाए जा रहे हैं? तो इसका सही उत्तर हमारा माइल्ड स्टील IRSM 41 इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न है कि thickness of patch used for repair of sole bar, यानी सोल बार रिपेयर में पैच की मोटाई कितनी होती है? तो इसका सही उत्तर 10 mm मिनिमम पैच की मोटाई थिकनेस होनी चाहिए, मिनिमम 10 mm, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the minimum length of sole bar patch, यानी सोल बार पैच की लंबाई कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर ए 508 mm का मिनिमम होना चाहिए।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the axle load of CASNUB 22 NLC bogie, यानी कैसनब बोगी 22 NLC का एक्सल लोड क्या होता है? तो यह 25 टन के होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो after how much continuous working hours rest is must as per the factory act 1948, यानी फैक्ट्री एक्ट 1948 के अनुसार कितने घंटे लगातार काम करने पर रेस्ट देना जरूरी होता है? तो इसमें 5 घंटे के मिनिमम काम करने पर रेस्ट देना जरूरी होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। अगर जानना चाहे कि 5 घंटे पर अगर कितने रेस्ट दिया जाता है तो मिनिमम यानी मिनिमम 30 मिनट्स का रेस्ट देना अनिवार्य है 1948 फैक्ट्री एक्ट के तहत। अगर वो कर्मचारी लगातार 5 घंटे तक काम करता है तो मिनिमम 30 मिनट्स का रेस्ट प्रोवाइड करना अनिवार्य है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the wheel base of CASNUB bogie, यानी कैसनब बोगी का व्हील बेस कितना होता है? तो इसका सही उत्तर हमारा 2000 प्लस माइनस 5 mm होता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ 2000 mm दिया है तो फिर भी हम ऑप्शन सी कंसीडर कर लेंगे, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो which is not part of CASNUB bogie, यानी कौन सा पार्ट कैसनब बोगी का पार्ट्स नहीं है? तो इसका सही उत्तर हमारा option number C centre seal CASNUB bogie का पार्ट्स नहीं है, जो कि ये अंडर फ्रेम का पार्ट्स है, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which one of the following facts are not use in punching on axles in workshop after axle repair, यानी यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा तत्व एक्सल रिपेयर के बाद पंच नहीं किया जाता है? तो इसका सही उत्तर हमारा जो प्रेसिंग ऑन प्रेशर इंटेंस होता है उसको हम पंच नहीं करते हैं आफ्टर रिपेयर, एक्सल रिपेयर के बाद, यानी हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो for what purpose elastomeric pad means EM pad is use in CASNUB bogie, यानी इलास्टोमेरिक पैड कैसनब बोगी में किसके लिए लगाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हमारा to reduce wheel flange wears, यानी व्हील फ्लैंज के वियर्स होने से घसने से बचाने के लिए EM pad का प्रावधान किया गया है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो on how much cracks developed in surface rubber of elastomeric pad is condemned, यानी इलास्टोमेरिक पैड के सरफेस पर रबर में कितने mm का क्रैक होने पर कंडम कर दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर 40 mm इसका करेक्ट उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि what variation in spring height used in same catenary bogie, यानी समान कैसना बोगी में स्प्रिंग ऊंचाई में अधिकतम अंतर अनुमेय है। तो इसका सही उत्तर 3 mm मैक्सिमम अलाउेबल है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which part adversely affected if earthing is not proper during welding on wagons after lowering on bogie, यानी वैगन बोरी पर लोअर होने के बाद उचित अर्थिंग न होने पर वेल्डिंग के दौरान बोगी में किस पर भाग पर नुकसान होता है? तो यह होता है arc burn defect in roller bearing, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि during welding where earthing is to be provided, यानी वेल्डिंग के दौरान अर्थिंग क्लैंप कहाँ लगाना चाहिए? तो ऑन रेलवे ट्रैक्स पर लगाना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है to tight the axles end cap screw how much torque is required in torque wrench, यानी एक्सल एंड कैप स्क्रू को टाइट करने के लिए टॉर्क रेंज को कितने टॉर्क पर सेट किया जाता है? इसका सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर ए 40 kg metre, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि why colour band provided on springs is used in catenary bogie, यानी कैसना बोगी में स्प्रिंग के कलर बैंड्स को क्यों लगाए जाते हैं? तो इसका सही होता है इजी आइडेंटिफिकेशन ऑफ हाइट्स, यानी ग्रुप ऑफ हाइट्स जो स्प्रिंग का होता है उसके हाइट्स को आसानी से पहचान किया जा सके, इसके लिए लगाया जाता है। तो इसका ऑप्शन ये भी हो सकता है for making group of spring, otherwise आप ऑप्शन डी की तरफ भी जा सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर अगर कंसीडर करना चाहे तो for making group of springs इसका सही उत्तर हो जाएगा। मिस इसका होता है आइडेंटिफिकेशंस ऑफ ग्रुप हाइट जो होता है, यानी प्रत्येक स्नबर स्प्रिंग, आउटर स्प्रिंग और इनर स्प्रिंग वगैरह जो भी प्रयोग किए जाते हैं उसके हाइट्स को आइडेंटिफाई किया जा सके, इसके लिए ग्रुपिंग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है common pipe bracket air brake system is provided for, यानी common pipe bracket air brake system में लगाए जाते हैं, यह क्यों लगाए जाते हैं? तो यह लगाए जाते हैं to making suitable for use with any DB makeup DB, यानी किसी प्रकार के डीबी को लगाया जा सके, इसके लिए कॉमन पाइप प्राइवेट के ब्रैकेट का प्रावधान किए गए हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है on which pressure cut off angle cock is tested in air brake system, यानी एयर ब्रेक सिस्टम में कट ऑफ एंगल कॉक को कितने दाब पर टेस्ट किया जाता है? तो इसका सही उत्तर option number C 10 kg per centimetre square के प्रेशर पर कट ऑफ एंगल कॉक का टेस्टिंग किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है in brake cylinder tightness test 0.1 kg per centimetre square pressure drop should not be more than is, यानी brake cylinder pressure tightness test में 0.1 kg per centimetre square pressure drop कितने मिनट से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो इसका सही उत्तर 5 मिनट्स के में नहीं होनी चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि on which pipe DV is connected and DV किस पाइप से कनेक्ट किया जाता है? तो डीवी हमारा कॉमन पाइप ब्रैकेट से कनेक्ट किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी नन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है on what pressure hose coupling is tested, यानी होज कपलिंग कितने प्रेशर पर टेस्ट किया जाता है? तो इसका भी ऑप्शन हमारा सी 10 kg pressure पर टेस्ट किए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है function of distribution valve and DV का कार्य क्या होता है? तो डीवी का कार्य होता है कि distribute compressors in air AR और CR और sense the pressure drop in BP, यानी option number C both A and B इसका करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि in sensitivity test of DV in how much time pressure drop of 0.6 kg per centimetre square should be reduced, and DV के सेंसिटिविटी टेस्ट में 0.6 kg per centimetre square pressure की कमी कितने सेकंड में होती है? तो यह 6 सेकंड में होती है, जिसमें डीवी हमारा सेंस करता है और ब्रेक अप्लाई करता है, जिसको हम सेंसिटिविटी टेस्ट के नाम से जानते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the correct match given below, निम्न जोड़ों में क्या सही है? तो इसमें हमारा वैगन्स का टाइप दिए गए हैं। यहाँ पर हमारा एम्प्टी कंडीशन में पिस्टन स्ट्रोक दिया गया, जबकि ये लोडेड कंडीशन में पिस्टन स्ट्रोक दिए गए हैं। और इसमें यह मैच कराना है कि जिस जो वैगन्स टाइप दिए गए हैं उसके एम्प्टी और लोडेड कंडीशन में जो पिस्टन स्ट्रोक प्रोवाइड किए गए हैं वो सही है या गलत है। तो इसमें आप पाएंगे कि BLC का ओरिजिनल में हमारा 95 ±10 होता है, जबकि लोडेड में 120 ±10 होता है, जो कि BLC के लिए होता है।
जो कि यहाँ पर हमारा गलत है, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा, क्योंकि यहाँ पर हमसे पूछा गया है कौन सा इनकरेक्ट है, यानी मैच नहीं करता, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। बाकी सारे तीनों ऊपर में बॉक्सिंग, बॉक्सिंग HL और BTPN का दिए गए हैं, इसकी एम्प्टी और लोडेड कंडीशन का पिस्टन स्ट्रोक सारे सही सही दिए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, which defect is created in welding due to low current than required current, यानी वेल्डिंग में निर्धारित करंट से कम होने पर क्या दोष पैदा होता है। तो इसका सही उत्तर लैक ऑफ फ्यूजन इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। What is the RDSO specifications number regarding painting of underframe of wagons according to wagon maintenance manual, यानी वैगन अंडर फ्रेम की पेंटिंग के संबंध में RDSO का स्पेसिफिकेशन का नंबर वैगन मेंटेनेंस मैनुअल के अनुसार होता है। तो ये होता है G72 यानी रिवाइज्ड 3 और लेटेस्ट इसको बोल सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी G72 के अनुसार जो हमारा painting of under frames of wagons होते हैं वह कंसिडर किए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि to total movement of sensor points of APM and automatic pressure modification जो डिवाइस होते हैं जो कि हमारा वैगन अंडर फ्रेम और बोगी साइड फ्रेम के बीच में लगाए जाते हैं, उसकी टोटल सेंसर मूवमेंट की आर्म की बात करें तो वह 104 mm मूवमेंट होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट उत्तर होगा। वहीं अगर बात करें कि अगर यह 79 mm से बिलो यानी कम होता है आर्म का मूवमेंट तो यह लोडेड कंडीशन को दर्शाएगा, जिस कंडीशन में प्रेशर 3.8 kg पर सेंटीमीटर का स्क्वायर APM brake cylinder को भेजेगा। वहीं अगर 80 mm या एबव यानी इससे ऊपर अगर आर्म का मूवमेंट होता है तो यह एम्प्टी कंडीशन को दर्शाएगा। उस कंडीशन में प्रेशर 2.2 प्लस माइनस 0.25 का pressure APM device brake cylinder को भेजेगा। बाकी एक्स्ट्रा प्रेशर जो उसके साइड में APM के साथ लगे एयर टैंक जो 6.6 लीटर के होते हैं उसमें भेज दिए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the best method to check of the welding joints, यानी वेल्डिंग जॉइंट्स की जांच के लिए सबसे अच्छी विधि क्या है। तो इसका है विजुअल एग्जामिनेशन, इसका करेक्ट उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि on which thickness bolster liner is condemned, यानी कितनी मोटाई पर बोल्स्टर लाइनर कंडम हो जाते हैं, तो यह 3 mm पर हो जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। जबकि न्यू कंडीशन की बात करें तो न्यू में यह 8 mm के होते हैं। नेक्स्ट है कि which standards form is used in suspension of railway servant जो होता है, यानी रेलवे कर्मचारी के निलंबन के लिए कौन सा मानक फॉर्म प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर सिंपली हमसे सस्पेंशन से रिलेटेड पूछा गया है, तो ये हमारा SF1 यानी ऑर्डर ऑफ सस्पेंशन हमारा हो जाएगा। जबकि SF2 हमारा डीम्ड सस्पेंशन होता है, जबकि SF3 हमारा होता है सस्पेंशन के दौरान जो हमारा निर्वाह भत्ता दिए जाते हैं, जो कर्मचारी अगर निलंबन अवस्था में हो उसके दौरान उसको निर्वाह भत्ता दिया जाए। जबकि SF4 हमारा निलंबन से बहाली से रिलेटेड होते हैं, और जबकि यहाँ पर हमसे सिर्फ निलंबन से पूछा गया था तो SF1 हमारा करेक्ट उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि when railway servant put out under deemed suspension, railway कर्मचारी को डीम्ड निलंबन कब किया जाता है? जब वह in police custody exceeding 48 hours, यानी अगर वह कर्मचारी पुलिस कस्टडी में अगर 48 घंटे से ज़्यादा हो उस कंडीशन में उसे डीम्ड सस्पेंशन के अंतर्गत रखा जाता है, जो कि SF2 के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि which penalty is not part of major penalty, यानी कौन सी शास्ति बड़ी शास्ति के अंतर्गत नहीं आती है। तो इसमें हमारा कंपलसरी रिटायरमेंट भी आता है, रिमूवल सर्विस भी आता है, जबकि डिसमिसल फ्रॉम सर्विस भी, तीनों हमारा मेजर पेनल्टी से रिलेटेड है। जबकि यहाँ पर पहला नंबर ऑप्शन है to reduction lower state in time scales pay for period not exceeding 3 years। यहाँ पर बोला गया कि 3 साल से अधिक जो लो ग्रेड में अगर इसको डाउन किए जाते हैं वो 3 साल से अधिक ना हो तो वो कंडीशन हमारा माइनर पेनल्टी के अंतर्गत आता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। वहीं अगर 3 साल से मोर यानी ज़्यादा अगर होता है तो वो मेजर पेनल्टी के अंतर्गत आ जाता है, लेकिन यहाँ पर 3 साल से अधिक नहीं बोला गया है तो ये हमारा माइनर पेनल्टी के अंतर्गत आएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि how much time is for appeal for employee after receiving of penalty order, यानी शास्ति आदेश प्राप्ति के कितने दिन के अंदर कर्मचारी को अपील करना होता है। तो यह 45 डेज का टाइम पीरियड दिए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है कि how much privilege pass is entitled employee of group C for first 5 years, यानी पहले 5 साल के अंदर ग्रुप सी कर्मचारी को सेवा में पहले कितने सुविधा पास दिए जाते हैं? तो पहले 5 वर्ष तक ग्रुप सी या ग्रुप डी दोनों कर्मचारी को एक सेट पास ही उपलब्ध कराए जाते हैं रेलवे द्वारा। वहीं 5 वर्ष से अधिक होने पर 3 पास दिए जाते हैं कर्मचारी को। यानी यहाँ पर हमसे 5 साल से पहले पूछा गया है तो हमारा option number A 1 set pass option उत्तर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि how much maternity leave can be taken women railway employee in one time, यानी मातृत्व रेलवे कर्मचारी को एक बार में कितने दिन का मातृत्व अवकाश दिया जाता है? तो यह दिया जाता है 180 डेज का, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। ये दिया जाता है एक टाइम, जबकि 2 बच्चों तक के लिए मैक्सिमम अलाउेबल होता है रेलवे के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसके लिए 180 डेज, जो कि 2 चिल्ड्रेन तक वैलिड होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है level of members of railway bodies, railway board सदस्य का स्तर क्या होता है? तो यह होता है सेक्रेटरी लेवल के स्तर के होते हैं, यानी लेवल 7 तक का कर्मचारी ये होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि who is the principal chief mechanical engineer miss PCME of NCR, मतलब north central railway in present, यानी वर्तमान में उत्तर मध्य रेलवे के प्रमुख मुख्य यांत्रिक अभियंता कौन है? तो यह AK Rana भी वर्तमान में जब तक यह वीडियो बन रही है उस समय तक AK Rana PCME NCR के हैं। Miss option number C correct उत्तर होगा। Who wrote poem Jhansi की रानी, यानी झांसी की रानी कविता किसने लिखी है? तो यह सुभद्रा कुमारी चौहान, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि who built Jhansi fort, Jhansi का किला किसने बनवाया था? यह बनाया था राजा वीर सिंह जियो टियो, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा, जो कि बनवाया था 1606 से लेकर 1627 ईस्वी के बीच बनवाए थे।
नेक्स्ट है where situated Dudhwa national park, यानी दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश में अवस्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि which one is the elected post in India, यानी भारत में निम्न में से जो हमारा पद दिए गए हैं इसमें प्रेसिडेंट का पद ही उपयुक्त तीनों में से इलेक्टेड पोस्ट होते हैं, जिसमें आम आदमी तो वोट नहीं करते, बल्कि इसमें विधानसभा, राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य इसमें शामिल होते हैं वोट देने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि which are cities between first bullet train is planned, यानी किस शहरों के बीच पहली बुलेट ट्रेन चलाने की योजना है? तो यह है मुंबई और अहमदाबाद के बीच, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न मैथ से रिलेटेड पूछा गया है कि इसमें ए ट्रेन ऑफ 108 यानी 108 metre length has crossed a pole in 20 seconds, then what is the speed of train, यानी 108 मीटर लंबी ट्रेन 20 सेकंड में एक खंभे को पार करती है तो रेलगाड़ी का चाल क्या होगा। चूँकि यहाँ पर लेंथ ऑफ ट्रेन दिया गया है 108 metre, time to cross the pole 20 second, तो इस केस में हम पोल को लंबाई को कंसीडर नहीं करते, खंभे की भी लंबाई को कंसीडर नहीं करते हैं। मिस स्पीड निकालना हो तो लेंथ ऑफ ट्रेन ही होगा और टोटल टाइम टेकन वगैरह होगा। इस केस में हमारा 108 मीटर लेंथ है, 20 सेकेंड टाइमिंग है, और जब हम किलोमीटर आवर्स में कंसीडर करना होता है तो उस केस में हम 18/5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, जिससे हमारा kmph में आ जाता है। उस केस में जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो 1944 हमारा अपर पार्ट, जबकि 20% से यानी लोअर पार्ट हमारा 100 आ जाएगा, जिसको अगर डिवाइड करते हैं तो हमारा करेक्ट उत्तर 39.4444 किलोमीटर पर आवर आता है, जो कि कोई भी ऑप्शन में नहीं है। तो आप चिंता ना करें, इसके लिए आपको रेलवे द्वारा प्रत्येक कर्मचारी को एक एक अंक दिए जाएंगे। इसकी सारे ऑप्शन गलत है। यहाँ पर इसका करेक्ट उत्तर 39.44 kmph इसका सही उत्तर होगा, रेलवे की चाल। नेक्स्ट प्रश्न है कि Ramesh has earn 4% profit to selling a cow in Rs 8580 rupees, what was the purchase value. मतलब रमेश ने एक गाय को इतना में खरीदा, बेचकर 4% लाभ कमाया। इस केस में इसमें खरीदी गई कॉस्ट प्राइस पूछा गया है, तो टोटल आप 4% प्रॉफिट मतलब 100% अगर हमारा कॉस्ट होता है, 4% प्रॉफिट मीन्स 104% हमारा 8580 के बराबर है, जबकि यहाँ पर कॉस्ट प्राइस पूछा गया तो 100% हम निकालेंगे।
उस केस में हमारा 8250 आता है। तो हमारा यहाँ पर सही उत्तर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि SI unit of lens capacity is, यानी लेंस की क्षमता का एसआई मात्रा क्या होता है? तो ये होता है हमारा डायोप्टर, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which is permanent memory of a computer, RAM और रोम, यानी रैम और रोम में कौन सी मेमोरी कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी होती है? तो यह होती है ऑप्शन नंबर बी रोम होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the role of hard disk in a computer, यानी कंप्यूटर में हार्ड डिस्क का क्या कार्य होता है? तो इसका कार्य होता है टू स्टोर the data, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the full form of SLV, यानी SLV का फुल फॉर्म क्या होता है? तो SLV का फुल फॉर्म होता है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न एक इंग्लिश से रिलेटेड पूछ दिया गया था कि fill in the blanks means खाली स्थान जगह को भरे, यानी he has good dash over the famous world language, means इसका सही उत्तर हमारा कमांड, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी होगा। Means he has good command over the famous world language, मतलब उसको जो वर्ल्ड में प्रसिद्ध जो सारे लैंग्वेज है उस पर सारे पर कमांड इसको बढ़िया तरीके से है, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि for care of two child maximum leave in whole service is taken, यानी नाबालिग दो बच्चों की देखभाल के लिए समूची सेवा के दौरान अधिकतम छुट्टी कितनी मिलती है, मतलब CCL and child care leave. इसमें पूरे सर्विस में फीमेल एम्प्लॉयज़ को 730 यानी 730 दिन के लिए दिया जाता है, जब तक बच्चे 80 प्लस एज का ना हो जाए। 18 प्लस एज जो भी होता है, 18 प्लस, उस एज तक इसको 730 डेज का दिया जाता है, जिसमें पहले 365 दिन के लिए 100% वेतन दिया जाता है कर्मचारी को, जबकि अगले 365 दिन के लिए केवल 80% ही वेतन प्रोवाइड किया जाते हैं रेलवे के द्वारा। इसके अलावा है कि आप 730 डेज है जिसमें आप एक साल में 3 स्पेल्स यानी 3 बार से ज़्यादा इसको नहीं ले सकते हैं, और मिनिमम एक बार में आपको 15 डेज मिनिमम लेना ही पड़ेगा, इससे आप कम नहीं ले सकते हैं।
और इसकी बात करें CCL कब इफेक्ट में आया था, तो ये आया था 1 सितंबर 2008 को यह CCL railway के द्वारा इम्प्लीमेंट किए गए थे। लेकिन यहाँ पर सिंपली हमसे पूछा गया कि अधिकतम 730 डेज का होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which oil is used in hydraulic system machine, यानी मशीनों में हाइड्रोलिक सिस्टम के लिए कौन सा ऑयल प्रयोग किए जाते हैं, तो ये किए जाते हैं सर्वो सिस्टम 68, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which pair is not correct under given below, निम्न में से कौन सा जोड़ सही नहीं है। तो इसमें हमारा है कि व्हील बोरिंग भी हमारा वर्टिकल जो हमारा होता है, वर्टिकल टर्निंग लेथ हमारा जो होता है उससे द्वारा किया जाता है, व्हील फॉरवर्डिंग किया जाता है, जबकि बर्निशिंग ऑफ एक्सल जो हमारा VTL के द्वारा, जबकि ए हमारा नहीं किया जाता। इस केस में हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा, जो कि मैच नहीं करते हैं। बाकी इसका आपका कमेंट, अगर आपको इसको सही उत्तर पता हो तो आप कमेंट उत्तर कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि how many man hours have to achieved in 8 hours to earn 50% incentive, यानी 50% इंटेंसिव कमाने के लिए 8 घंटे की ड्यूटी में कितने मैन आवर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो इसका सही उत्तर हमारा 50% हमारा इंटेंसिव अगर लेना है, 8 घंटे की ड्यूटी अगर कितने घंटे तक किया जाए तो जिससे हमारा 50% इंसेंटिव बनेगा, तो इस केस में हमारा 12 घंटे मिनिमम करना होगा, जिससे हमारा 50% का इंसेंटिव बनेगा, जो कि 8 घंटे में ही अगर 12 घंटे का अगर ड्यूटी करते हैं तो 12 घंटे के मैन पावर्स के बराबर करते हैं तो उस केस में आपको 50% इंटेंसिव इंसेंटिव दिया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि फुल फॉर्म ऑफ PCO, यानी PCO का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ये होता है प्रोडक्शन कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, जो कि कोई ऑप्शन में नहीं है, तो आप नॉन ऑफ the above की तरफ जा सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है फुल फॉर्म ऑफ PPE, यानी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which item is not related to PPE kit, यानी PPE kit में कौन सा आइटम नहीं आता है, तो यह मशीन कवर इसका नहीं आता है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है कि please read under given types of maintenance, यानी कृपया निम्न दिए गए मरम्मत को पढ़े विच, और यहाँ पर अब प्रश्न इससे पूछा गया है कि which one of the above is not covered under maintenance category, तो मेंटेनेंस कैटेगरी में यह दोनों नहीं आता है, तो इस केस में हमारा सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा, जिसमें ब्रेकडाउन और प्रिडिक्टिव नहीं आता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि how much maximum percentage of EIW staff of total staff can be booked in wagons repair shop, यानी वैगन रिपेयर शॉप में कुल स्टाफ कितना प्रतिशत EIW staff अधिकतम बुक किया जा सकता है। तो EIW का मतलब होता है इसेंशियल इनडायरेक्ट वर्कर्स होते हैं हमारा, जो कि इनडायरेक्ट रूप से शामिल होते हैं, उसको हम 20% से अधिक नहीं बुक कर सकते, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the plan head of RSP, यानी RSP means rolling stock programme, यानी RSP programme का प्लान हेड कौन सा होता है, तो यह होता है हमारा 21 होता है, जो कि RSP programme के अंतर्गत आते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। जबकि 41 की बात करें तो 41 हमारा MNP यानी मशीनरी एवं प्लांट से रिलेटेड है, जबकि 42 की बात करें तो यह वर्कशॉप से रिलेटेड है, जबकि 31 की बात करें तो 31 हमारा ट्रैक रिन्यूअल्स जो होते हैं हमारा उससे रिलेटेड होते हैं। जबकि यहाँ पर हमसे सिर्फ पूछा गया है रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम से रिलेटेड, तो 21 ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न इसी से पूछ दिया गया प्लानेट ऑफ MNP, जो कि ऊपर में ही आपको बता दिए हैं कि 41 इसका करेक्ट उत्तर होगा, जबकि 42 वर्कशॉप से है, 21 RSP means rolling stock programme से, जबकि 31 ट्रैक रिन्यूअल से रिलेटेड है। नेक्स्ट प्रश्न है कि DSL is related to, DSL किससे संबंधित है, तो यह EOT crane से संबंधित है, means option number A correct उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which is the check digit of in PL number 90350583, यानी PL number 90350538 3 में जो भी चेक डिजिट कौन से होते हैं, जो हमारा PL संख्या प्रोवाइड किया है इसमें चेक डिजिट पूछ रहा है कि चेक डिजिट इसमें कौन से होंगे।
तो जो चेक डिजिट हमारा लास्ट अंक जो होता है 3, वही हमारा चेक डिजिट होता है। अगर इसके अलावा अगर बात करें कि इसको चेक डिजिट को कैसे हम निकालते हैं, तो सबसे पहले हम सारे संख्या को यहाँ पर हम नोट कर देंगे, जिस जो हमारा 90350583 जो दिया गया है, इसको सबसे लास्ट वाले अंक जो 3 हमारा चेक डिजिट है उसको हम रिकरिंग से घेर देंगे। फिर हम 8 7 एक डिसेंडिंग ऑर्डर में 1 तक ले जाएंगे संख्या को। बाकी फिर हम यूनिट पैलेस के हिसाब से हम मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 980736, इसको इस तरह से मल्टीप्लाई किया गया है। फिर इस तरह से सारे मल्टीप्लाई करके सारे को एडिशन कर दिए हैं, जो कि 146 हमारा आ रहा है, जिसको अगर हम 11 से अगर डिवाइड करते हैं तो इस केस में हम पाते हैं कि हमारा रिमाइंडर 3 आ रहा है। रिमाइंडर 3 जो कि हमारा यहाँ तक ही मल्टीप्लाई करना था, 3 × 2 यानी 8 × 2 हमारा जब मल्टीप्लाई यहाँ पर हम किए हैं, उस केस में हमारा 3 हमारा रिमाइंडर जो कि मैच कर रहा है लास्ट वाले डिजिट। इस कंडीशन में हमारा ये पाएंगे कि हमारा चेक डिजिट करेक्ट है, तो इस केस में हमारा PL number ही करेक्ट होगा। लेकिन हमारा सिंपल से यहाँ पर पूछा गया था कि चेक डिजिट कौन सा है, तो हम लास्ट वाले अंक 3 हमारा चेक डिजिट होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि TNP expense से रिलेटेड टू, यानी TNP खर्च किससे रिलेटेड है, तो यह होता है कैपिटल से रिलेटेड होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the codal life of EOT crane, यानी EOT crane की कोडल लाइफ कितनी होती है, तो यह 25 ईयर्स होते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो what is the codal life of bogie tank wagons with air brake catenary bogie, यानी bogie tank wagon air brake और कैसना बोगी युक्त कोडल लाइफ क्या होता है, तो BTPN का कोडल लाइफ 40 ईयर्स के होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what which is the greatest gland of human body, यानी मानव शरीर की सबसे ग्रंथि कौन सी, बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो यह होता है हमारा लीवर होता है, यानी लीवर ग्लैंड यकृत ग्रंथ हमारा सही उत्तर हमारा उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the full form of ATM, ATM means nothing but automatic teller machine, इसका सही उत्तर होगा, मीन्स ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा।
नेक्स्ट प्रश्न है कि which class of electrode used in welding of steel IRSM 41, यानी कौन सी क्लास का इलेक्ट्रोड IRSM 41 steel welding के लिए होता है। तो ये होता IRS class A electrode जो होते हैं उसके लिए हमारा IRSM 41 use किए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है गवर्नर ऑफ यूपी पूछा गया है, तो यूपी का गवर्नर हमारा आनंदीबेन पटेल, इसका सही उत्तर होगा। Miss option number D C हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि the ratio of angles provided 2 3 4, इसमें हमारा मैक्सिमम पूछा गया है लार्जेस्ट एंगल। तो हम जानते हैं कि सम ऑफ ऑल एंगल्स 180 होता है। इस केस में हम सारे को एडिशन करेंगे तो हमारा 9x equal to 180 होता है। इस केस में हम अगर x का वैल्यू निकालते हैं तो हमारा 20 आता है, लेकिन मैक्सिमम हमारा लॉन्गेस्ट एंगल 4x होगा, मीन्स 80 डिग्री। इस केस में हमारा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि how many pass set is issued to railway employees retired after the 25 years of service and group C कर्मचारी, यहाँ पर ग्रुप सी बता दिया गया है, वो अगर 25 वर्ष की सेवा करता है उसके बाद उसको रिटायरमेंट के बाद कितने पास दिए जा सकते हैं। तो इसका सही उत्तर 2 सेट पास दिए जाते हैं, जो कि 25 वर्ष की सेवा के बाद करने पर दिए जाते हैं। अगर वह 20 वर्ष के ज़्यादा और 25 वर्ष से अगर कम हो तो उस केस में 1 सेट पास दिए जाएंगे, लेकिन यहाँ पर 25 वर्ष से ज़्यादा बताया गया है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी 2 सेट पास दिए जाएंगे, जो कि ग्रुप सी एम्प्लॉय के लिए वैलिड होगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है मैथ से related, what is the value of simple interest of RS 1920 in 2 years with the rate of 5% annual, यानी 5% वार्षिक ब्याज की दर से 2% में वर्ष में 1920 रुपये का साधारण ब्याज क्या होगा। तो इस केस में हम जानते हैं सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है principal into rate into time period by divided by 100 होता है। इस केस में हम सारे को अगर वैल्यू को पुट करते हैं तो हम पाते हैं कि इतना और लास्ट में हम अगर 100 से डिवाइड करने पर 192 हमारा सिंपल इंटरेस्ट आता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the name of chairman of Rajya Sabha, Rajya Sabha सभापति का नाम क्या है। चूँकि पहले जिस समय यह पेपर 13 मई 2022 को कंडक्ट हुए थे उस समय तो वेंकैया नायडू थे राज्यसभा का सभापति मिस उपराष्ट्रपति, लेकिन वर्तमान में जब यह पेपर बन रहा है उस समय अभी 11 अगस्त 2022 के बाद जगदीप जगदीप धनखड़ को उप राज्यसभा का सभापति और उपराष्ट्रपति बना दिए गए हैं। तो आप इस तरह आप आंसर को कंसीडर कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि who was the first rail minister of independent India, यानी स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो यह थे जॉन मथाई, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि first Vande Bharat train was started between and which cities, यानी पहली वंदे भारत ट्रेन रेल किन दो शहरों के बीच चलाई गई थी? तो यह चलाई गई थी न्यू दिल्ली और बनारस के बीच, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि in which production unit of railway first Vande Bharat train miss train 18 was manufactured, यानी पहली वंदे भारत रेल का निर्माण किस उत्पादन इकाई में हुआ है? तो यह हुआ है ICF Chennai Perambur के अंतर्गत हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि how much wagons in one unit of BLC wagon, मैंने BLC wagon की एक यूनिट में कितने वैगन्स होते हैं? तो यह 5 वैगन्स होते हैं जो कि एक यूनिट में होते हैं, जिसमें लास्ट में दोनों साइड में हमारा ए यूनिट होता है, कार होता है, जबकि बीच में 3 बी कार लगा जाते हैं। आपसे इससे भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि टोटल 5 कार की एक यूनिट होते हैं, इसमें ए कार की संख्या 2 होता है जबकि बी कार की संख्या 3 होते हैं और टोटल हमारा एक यूनिट में 5 की संख्या में होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि what is the code of bogie covered double decker wagons, यानी bogie covered double decker wagons का कोड क्या होता है? तो ये होता है BCA CBM, इसका सही उत्तर होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि which department control और टाइम ऑफिसेस वर्किंग, यानी टाइम ऑफिस वर्किंग कंट्रोल किसके अधीन होता है? तो यह अकाउंट्स के अधीन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट 3 प्रश्न पूछे गए थे राजभाषा से रिलेटेड, जिसमें पहला प्रश्न है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो यह क क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा, जिसमें हिंदी बोली जाती है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत संघ की राजभाषा हिंदी संबंधित भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान है? तो यह 343 के पहले अनुच्छेद के अंतर्गत यह प्रावधान राजभाषा हिंदी दिया गया है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजभाषा अधिनियम किस वर्ष लागू किए गए थे? तो यह 10 मई 1963 को लागू किए गए थे, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट उत्तर होगा। जबकि संशोधन की बात करें तो संशोधन इसका अमेंडमेंट 1967 में किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि हिंदी में प्रवीणता और हिंदी का कार्य साधक ज्ञान संबंधी प्रावधान किस नियम में दिए गए हैं? तो यह राजभाषा नियम 1976 में दिए गए हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट इसमें पूछा गया हिंदी में प्रवीणता के संबंध में क्या सही नहीं है? तो इसमें है यदि किसी कर्मचारी मैट्रिक पास या उससे समतुल्य उसके उच्च स्तर शिक्षा हिंदी माध्यम में हो तो यह प्रवीणता से हिंदी के प्रवीणता से रिलेटेड है। अगर स्नातक भी वो हिंदी से किया है तो भी यह प्रमाण है कि वह हिंदी में वो प्रवीण कर्मचारी है। लेकिन यदि कोई कर्मचारी यह घोषणा करता है कि वह हिंदी में प्रवीणता पास है तो यह समझा जाए कि वो पास कर ली है, ये कि सरासर गलत है। तो इस केस में हमारा ऑप्शन नंबर सी ही हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजभाषा नियम 1976 किस राज्य को छोड़कर समस्त पर लागू होते हैं? तो ये तमिलनाडु पर लागू नहीं होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि केंद्रीय हिंदी समिति का अध्यक्ष कौन होते हैं? तो केंद्रीय हिंदी यानी सेंट्रल हिंदी कमेटी के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। वहीं अगर आपसे संसदीय हिंदी समिति के अध्यक्ष पूछे तो वह गृह मंत्री होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि मंडल स्तर पर राजभाषा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो मंडल स्तर पर यह DRM यानी डिविजनल रेलवे मैनेजर इसका सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए निर्धारित प्रारंभिक हिंदी पाठ्यक्रम कौन से हैं? तो यह प्रारंभिक पाठ्यक्रम प्रबोध रखा गया है।
जो कि टोटल होता है हमारा प्रबोध, प्रवीण और प्राग इसका कोर्स रेलवे कर्मचारी के लिए दिए गए हैं, जिसमें पहला हमारा कोर्स होता है प्रबोध ही होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट उत्तर होगा। जबकि नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? तो यह 7 जून 1955 को हुआ था, जिसके पहले अध्यक्ष बीजी खेर यानी बाला साहब गंगाधर खेर इसका अध्यक्ष पहले अध्यक्ष थे, यानी ऑप्शन नंबर बी 7 जून 1955 इसका सही उत्तर होगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा पेपर हो तो आप नीचे दिए गए नंबर पर भेज सकते हैं। धन्यवाद।